नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24 और मैं हूं वरीशा आपके साथ। पाँच साल पुराना कूलर भी देने लगेगा बर्फ जैसा ठंडा हवा। आपको इस वीडियो में जानकारी देंगे कि कैसे पुराने कूलर को आप नए तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। जी हाँ, नया कूलर खरीदने के बारे में अगर सोच रहे हैं तो आपको थोड़ा रुक जाना चाहिए, क्योंकि हम कुछ ऐसे तरीके आपको बताने जा रहे हैं जिसकी मदद से आपको पुराना कूलर ही नए जैसा हो जाएगा। साथ ही इसकी मदद से आपको कूलिंग भी काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। कूलर पुराना होने के बाद उसकी कूलिंग कम होने लगती है। इसके पीछे बहुत सारी वजहें होती हैं, लेकिन आज हम आपको कुछ ऐसे तरीके बताते हैं जिसकी मदद से आपका पुराना कूलर भी बर्फ जैसा ठंडक देने लगेगा और इन तरीकों से आप अपने घर बैठे अपना अपना सकते हैं। इस यही वजह है कि आपको कोई परेशानी नहीं होने वाली है। तो चलिए ऐसी ही कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में आपको बताते हैं। सबसे पहला कूलिंग पैड। कूलिंग की ठंडक के लिए कूलिंग पैड सीधे तौर पर जिम्मेदार होते हैं। यह यही वजह है कि आपको समय-समय पर इन्हें बदलना चाहिए। अगर आप ऐसा करेंगे तो कूलिंग भी अच्छा रहेगा और कूलिंग भी अच्छी होगी। इसके लिए आपको कुछ अलग से करने की ज़रूरत नहीं होती है। आप कंपनी की मदद से भी कूलिंग पैड को चेंज करवा सकते हैं और अगर खुद भी चेंज करना चाहें तो वो घर पर आप आसानी से कर सकते हैं। बस आपको कूलिंग पैड खरीद कर लाना होगा। कूलिंग पैड की कीमत ज़्यादा नहीं, तीन सौ रुपये से शुरू हो जाती है। दूसरे नंबर पर फैन की सफाई। कूलर का फैन भी बहुत ज़्यादा मायने रखता है। अगर आप कूलिंग अच्छी चाहते हैं तो कूलिंग फैन भी साफ होना चाहिए। ये आपकी काफ़ी मदद करता है। अगर फैन साफ होगा तो आपके लिए काफ़ी आसानी भी होने वाली है। ऐसे में बहुत ज़रूरी है कि आप समय-समय पर खुद ही कूलर को, फैन को साफ करते रहें। ऐसा करने से कूलर हवा काफ़ी अच्छी देने लगेगी, हर मामले में अच्छी साबित होगी। तीसरे नंबर पे वाटर पंप की सफाई सफाई है। कूलर का पंप भी साफ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। समय-समय पर इसे साफ करने से आपके लिए काफ़ी आसानी होने वाली है। ये ज़्यादा पानी उठाएगा तो कूलिंग भी अच्छी होने लगेगी, जो काफ़ी मददगार साबित होती है, क्योंकि जितना ज़्यादा पैड पर पानी रहेगा उतना ही कूलिंग होने वाली है, जो काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाली है। ऐसे में आपको इसे समय-समय पर साफ करते रहना होगा, जो काफ़ी ज़रूरी है। तो फिलहाल इस जानकारी में इतना ही। ऐसी तमाम खबरों को देखने के लिए आप देखते रहें ek news 24 को। हमारा फेसबुक पेज को लाइक करें और YouTube चैनल ek news 24 को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।